बहुत शुक्रिया, सलाम अलेकुम, शौकुत जुसर जाहिव साथ, बहुत हुकूमत के इस एकदाम को सराज आ रहा है, जिस तरीके से इज़ारी एक जहती आज किया गया, और वजिराज़म ने कहा कि जुम्मे के जुम्मे जो है आप लोग बाहर निकले, अपने कश्वीरी बहन भाईों से इज़ारी एक जहती करने के लिए उपोजिशन इसको क्रिटिसाइज कर रही है, वो कह रहे हैं अभी जुबैट साब भी थे, वो कह रहे थे कब तक इस तरह के तरीके से चलेगा, लोग कल को कहेंगे कि हमें अपने कामों पर जाना है, हमें ये काम करना है, कब तक आप इसको स्टेबल रख पाएंगे, ये हर जुम्हे की कॉल को? अमरान खान कर चुके हैं, लोग उन पर इतिमाद कर रहे हैं, जिस संदाज से उन्होंने, और इनको तकलीफ क्या हो रही है, इनको तकलीफ ही हो रही है कि इनके लीडर जेलों के अंदर है, इनको ने कश्मीर के पड़ी है, ने इनको किसी और चीज़ की, ने इनको पाकिस् कश्मीर का आ गया और इसको इंटरनाशनली जिस तरह फहम हुआ है यह हुकुमत ने पहली दफ़ा वजारत खारजा ने एक बहतरी निकमत अमली अपनाई और इंटरनाशनल लेवल पे लोगों ने तस्थिम किया कि कश्मीर जो है विए पाकिस्तान इंदुस्तान का डिस्प् थोड़ी हैं कि आप अपनी मर्जी से फैसले करें और इस तरह पूरी अवाम को कहें और बाहर निकल जाए इट इस ऑपोजिशन को साथ बिठाएं बात करें हम यह करने जा रहे हैं आप हमारे साथ हैं तजावीज लें शेयर करें उनका यह भी एतराज है अपोजिशन के सा किश्मीर के साहथ करी उसमें आपोजिशन भी थी मेरे साथ ते दे ना कि इमरान खान किया कर ले ब्स्टार वजीराओम क्या कि आप कर ले आपको तरुजावीज़ी के अब हैं अब आप्जावीज दें कैसे दें जब लेखेंगे भी आप अपूसिशन के साथ हमारा कुई दाती जगरा नहीं है ना प्राइम इनिस्टर को को कोई दाती जगड़ा है हमारा तो देखे हम इस मुलके लिए हमें लोगों ने वोट किस दिया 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 था इम्रान खान को कि वो एतसाब करेंगे जो लूटी दोलते वो वापस करेंगे ये करॉप्शन खतम करेंगे इसलिए तो वोट दिया था उन्हों ने आके जो नेप का इदारा है उसको बजी स्टंटन करने के लिए कोशिशे की और आज अल्ला के फजल से नेप ने जिलोगों पर हाट डाला है उनको तकलीफ हो रही है और यही खान सब ने कहा था कि मैं आकर तकलीफ पहुंचाऊंगा यह तकलीफ हो रही है अब इशू है कश्मीर का कश्मीर पे तो सारी पार्टी देखो अबावी नेशनल पार्टी का एन पी का अपना एक स्टांस होता था किसी जबाने में और इसी तरह जो सिन की जो जुम आते हैं सारे मलके एवन जे यू आई जो भी कश्मीर के लिए आवाज उठा रही है ना तो जब पूरी कौम कश्मीर के लिए आवाज उठा रही है तो इसमें फिर कश्मीर कास को नुखसान पहुंचाने के लिए सिर्फ अपने खातर अपने मुफादात के लिए बातें कर बागी ठीक है ये तो स्यासत होती रहीगी